पर Reynolds and Mason theory of charge formation देखेंगे, जो क्लाउड के अंदर चार्ज फॉर्मेशन होता है उस थ्योरी के बारे में देखेंगे, Reynold And Mason. तो देखो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो सबसे पहला पॉइंट बोला गया कि जो थंडर क्लाउड्स होते हैं, ठीक है ना, वो एक से दो किलोमीटर ऊपर बनते हैं अपने ग्राउंड लेवल के, ठीक है ना। जो डेवलपमेंट होता है थंडर क्लाउड थंडर क्लाउड का वो एक से दो किलोमीटर ऊपर होता है ग्राउंड लेवल से, ठीक है। और जो एक्सटेंशन होता है इन थंडर क्लाउड का वो होता है ट्वेल्व टू फोर्टीन किलोमीटर, ठीक है ना, ग्राउंड से ट्वेल्व टू फोर्टीन किलोमीटर तक ये एक्सटेंड होते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट इस थ्योरी ने ये बोला गया कि जो थंडर क्लाउड और जो चार्ज फॉर्मेशन होते हैं वो तीन फैक्टर पे डिपेंड करते हैं। एक तो अपना एयर करंट, ठीक है, दूसरा अपना मॉइस्चर, और जो तीसरा फैक्टर है ना वो है स्पेसिफिक टेम्परेचर रेंज। तो इन तीन फैक्टर पे क्या डिपेंड करता है अपना थंडर क्लाउड या फिर चार थंडर क्लाउड के अंदर चार्ज फॉर्मेशन अपना डिपेंड करता है। तो देखो सबसे पहले जैसे कि इस थ्योरी ने बोला गया था, आप इसको मान लो ये थंडर क्लाउड है, आप देख रहे होंगे, ठीक है। ये कहा गया कि भैया जो फोर किलोमीटर है ग्राउंड लेवल से ऊपर, वहाँ पे जो टेम्परेचर होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस मानो आप, ठीक है ना। और जो ट्वेल्व किलोमीटर है अबाउ ग्राउंड लेवल, वहाँ पे जो टेम्परेचर होता है वो होता है माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस। तो देखो होता क्या है कि जो एयर करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है ना, उसको इस एयर करंट को जो जो कंट्रोल कर रहा है वो कर रहा है टेम्परेचर ग्रेडियंट, ठीक है ना। तो ये एयर करंट फ्लो हो रहा है नीचे से ऊपर की तरफ, तो ये अपने साथ फ्लो करके क्या ले जा रहा है, वाटर ड्रॉपलेट और मॉइस्चर। क्योंकि वाटर ड्रॉपलेट और मॉइस्चर क्या होते हैं, हल्के होते हैं, तो एयर करंट के पास इतनी फोर्स है कि ये अपने साथ इनको फ्लो करा के ऊपर लेके जा सके। तो देखो यहाँ पे एक पॉइंट और नोट करने वाली बात है कि जैसे यहाँ पे देखो फोर किलोमीटर पे लेके आई वाटर ड्रॉपलेट्स को ये एयर करंट, तो ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स है ये इस जीरो डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज नहीं करेंगे, ठीक है ना, ये यहाँ पे फ्रीज नहीं करेंगे जब, बल्कि ये यहाँ पे क्या होंगे, ठंडा होना शुरू होंगे, ठीक है ना। और जैसे जैसे ऊपर जाते जाएंगे अपना टेम्परेचर कम होता जा रहा है, तो ये और ठंडे होते जाएंगे। और एक टेम्परेचर आएगा माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस, जहाँ पे ये क्या होंगे, बिल्कुल फ्रीज होना शुरू होंगे, ठीक है। तो देखो ये पॉइंट का, ये जो थ्योरी है उसका पहला पॉइंट ये था मेरे हिसाब से, आप समझ में आपको समझ में आया होगा। तो मैंने देखो यही चीज़ यहाँ पे लिखी है, मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, जो मैंने बोला है बिल्कुल वैसा का वैसा लिखा है, ठीक है ना। अब देखो ये वाला पॉइंट और देख लो इसमें, जो ये मैंने बोला नहीं, जो इफेक्टिव फ्रीजिंग रेंज होती है वो होती है माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस से माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। जैसे कि मैंने आपको ऊपर ही बताया था, ये air current in water droplet को लेके जा रहा है ऊपर की तरफ, लेकिन ये जीरो डिग्री सेल्सियस पे फोर किलोमीटर पे ये क्या हुआ, फ्रीज नहीं हुए, ठीक है ना। लेकिन ये क्या हुआ, कूल होना शुरू हो गया यहाँ से, ठीक है। जैसे जैसे ये ऊपर जाते जा रहे हैं ना, वैसे वैसे ये और कूल होते जा रहे हैं, सुपर कूल होते जा रहे हैं मतलब, ठीक है ना। तो यही चीज़ देखो मैंने यहाँ पे लिखी है, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, जैसे ही वो अपना चालीस डिग्री एक हाइट आई, ठीक है ना, जहाँ पे टेम्परेचर चालीस या पचास डिग्री सेल्सियस था, तो ये क्या हुआ कि ये जो अपनी वाटर ड्रॉपलेट थी, ठीक है ना, ये क्या हुई, जमना शुरू हुई। ये क्या करी, ऊपर जैसे जैसे जाई वैसे वैसे क्या करी, कंबाइन कर गई, और टेम्परेचर इतना ज़्यादा कम हो गया कि ये क्या हुई, जमना जमना शुरू हुई, और जम के ये क्या बन गई, हेल स्टोन, ठीक है ना, बर्फ बन गई, जिसको अपन ओले बोलते हैं। हेल स्टोन मतलब ओले, ठीक है ना। अब देखो ये ओले जो हैं वो नीचे की तरफ गिरना शुरू करेंगे, क्यों? क्योंकि देखो अब एयर करंट के पास इतना इतनी फोर्स नहीं है कि वो इन ओलों को, ओ, इन, ये जो हेल स्टोन है इनको ऊपर की तरफ लेके जा सके, इतनी फोर्स इस एयर करंट के पास नहीं है। तो ये क्या करेंगे, जो हेल हेल स्टोन है वो क्या करेंगे, नीचे की तरफ फॉल होना शुरू होंगे। तो देखो यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिख रखी है, ठीक है ना। अब देखो हुआ क्या, जैसे जैसे ये हेल स्टोन नीचे की तरफ आ रहे थे, ठीक है ना, नीचे की तरफ फॉल कर रहे थे, और जो अपनी एयर है वो अभी भी सुपर कूल्ड जो ये ड्रॉपलेट है वाटर की उनको ऊपर लेके जा रहे थे। तो एक पॉइंट ऐसा आया कि जो हेल, जो अपना ये हेल स्टोन है वो इस वाटर ड्रॉपलेट के साथ क्या करे, मतलब इनके कांटेक्ट में आए। तो हुआ क्या, देखो इस हेल स्टोन के इस वाटर ड्रॉपलेट के साथ कांटेक्ट में आने पे क्या हुआ कि जो अपनी वाटर ड्रॉपलेट थी, ठीक है ना, वो उसका जो आउटर सरफेस था वो क्या करा, फ्रीज कर गया, और यहाँ पे क्या कर गया, फ्रीज कर गया, और जो आउटर सरफेस था वो एक शेल बन गया बर्फ की, ठीक है ना, बर्फ की शेल बन गया, लेकिन जो अंदर का जो पानी था वो अभी भी नहीं जमा है, ठीक है ना। तो यही चीज़ देखो मैंने यहाँ पे लिखी है, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, अब जैसे ही वो हेल स्टोन इसके कांटेक्ट में और आए तो हुआ क्या कि अंदर का जो पानी था रह गया था इस शेल के, वो भी क्या हुआ, जमना शुरू हुआ। जैसे ही वो जमना शुरू हुआ ना, तो आपको पता है जब बर्फ जमती है तो वो एक्सपेंड करता है अपना वाटर। तो जैसे ही अंदर का जो पानी है वो, ये अंदर का जो पानी जम के अगर एक्सपेंड करना शुरू शुरू होगा तो ये जो बाहर की जो शेल होगी, जो आइस की शेल थी, वो क्या करेगी, टूटेगी, ठीक है ना। वो टूटेगी कैसे, ऐसे शेप में जिनको अपन बोलते हैं स्प्लिंटर। देखो स्प्लिंटर्स कुछ नहीं होते, सिंपल सा क्या होता है कि जो अपनी आइस शेल होती है वो टूटती है, ठीक है ना। तो वो क्या करती है, छोटे छोटे पार्टिकल, छोटे छोटे शार्प पीस बनते हैं, ठीक है ना, जो बहुत ही पतले होते हैं और बहुत ही हल्के होते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे एक चीज बात और है, ये जो स्प्लिंटर है ना, ये वो बनते हैं पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज के। अब ये पॉजिटिव चार्ज के क्यों बने ये समझाया था मेसन ने, इसको अपन आगे देखेंगे, ठीक है ना। अभी आप देखो कि ये आइस शेल टूटी, बाहर का जो हिस्सा था, और ये स्प्लिंटर बने। अब ये स्प्लिंटर बहुत ही पतले हैं और शार्प हैं, ठीक है ना। तो अब एयर के पास इतना प्रेशर है कि वो इन पतले पतले पीसेस को, या फिर मैं बोलूँ इन स्प्लिंटर को क्या करेंगे, अपने साथ ब्लो करके ऊपर ले सके, क्योंकि देखो ये पॉजिटिव चार्ज के थे, तो जो एयर करंट था वो इसको अपने साथ ऊपर उठा के, ऊपर उड़ा के ले गया। तो जो जो क्लाउड का जो ऊपर वाला हिस्सा है, जो अपर पार्ट है, तो उस पर वहां पे क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो देखो यही था इस, इसके बारे में। तो उसके बाद मैंने ये चीज़ यहाँ पे लिखी भी है। उसके बाद क्या हुआ, जो हेल स्टोन थे, ठीक है ना, वो नीचे की तरफ गिर रहे थे, ठीक है ना। तो वो नीचे की तरफ गिर रहे थे, तो जो हेल स्टोन है वो क्या थे, नेगेटिव चार्ज के थे। और हेल स्टोन नेगेटिव चार्ज के क्यों थे ये बताया अपने रेनॉल्ड्स ने, ठीक है ना। तो उस चीज़ को अभी अपन आगे देंगे। तो देखो हेल स्टोन जब नीचे की तरफ आए तो जो क्लाउड में जो नीचे की तरफ जो चार्ज बना वो कौन सा चार्ज बना, नेगेटिव चार्ज, ठीक है ना। तो यही देखो जैसे कि अपना चार्ज फॉर्मेशन होता है वो ऐसा ही होता है कि ऊपर की तरफ तो रह जाता है पॉजिटिव और नीचे की तरफ जमता है अपना नेगेटिव चार्ज। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पॉजिटिव चार्ज ऊपर जमा कैसे, मतलब ये जो स्प्लिंटर थे ये पॉजिटिव चार्ज के थे, ये कैसे थे, मतलब कैसे भैया पॉजिटिव चार्ज इन पे आया, ये समझाया किसने, मेसन ने। तो देखो सबसे पहला पॉइंट जो लिखा गया, जैसे कि अपन ने पढ़ा ice splinter should carry only positive charge upward, ठीक है ना। जो स्प्लिंटर बने थे उसमें सिर्फ पॉजिटिव चार्ज था और ये पॉजिटिव चार्ज ही ऊपर की तरफ गया था, इससे बना था स्प्लिंटर। आपको पता है ये जो बाहर की जो शेल टूटी थी उससे ये स्प्लिंटर बने थे और इन पर आया था पॉजिटिव चार्ज और ये ऊपर की तरफ गए थे। क्योंकि अपन को पता है वाटर आयोनिक नेचर का होता है, उसके पास positive positive sorry positive H plus और negative charge O H minus ion दोनों ही होते हैं, ठीक है ना। तो फिर पॉजिटिव चार्ज ऊपर की तरफ क्यों गया, तो इस चीज़ को देखो ये समझाया गया। उससे पहले एक पॉइंट और नोट करो कि जो आयन की डेंसिटी है वो डिपेंड करती है किस पे, टेम्परेचर पे। मतलब अगर टेम्परेचर ज़्यादा हुआ तो आयंस ज़्यादा होंगे, अगर टेम्परेचर कम हुआ तो आयंस कम होंगे। तो देखो अब इस चीज़ को समझाया कैसे गया वो मैं आपको बताता हूँ। देखो एक आइस की स्लैब मानो, मेसन ने ये बताया था, एक आइस की स्लैब लो, ठीक है ना, जिसका ऊपर का जो टेम्परेचर है वो टी वन है, ठीक है ना, और जो नीचे का टेम्परेचर है लोअर पार्ट का वो टी टू है। अब कहा बताया ये गया कि जो नीचे का जो पार्ट है उसका टेम्परेचर क्या है, ज़्यादा है, ठीक है ना, ऊपर वाले पार्ट के के हिसाब के कंपैरिजन में बोल लो आप, कंपैरिजन में, ठीक है ना। तो मतलब मैं ये बोल सकता हूँ जो नीचे वाला पार्ट है वो क्या है, हॉट है, हॉट है, और ऊपर वाला पार्ट जो है वो कूल है। क्योंकि अपन ने अभी देखा आयन की कंसंट्रेशन डिपेंड कर रही है किस पे, टेम्परेचर पे। तो अगर टेम्परेचर टी टू ज़्यादा है या हॉट है तो यहाँ पे कंसंट्रेशन आयन की ज़्यादा होगी, और ऊपर कूल है तो जो कंसंट्रेशन होगी आयन की वो लो होगी, ठीक है ना। तो यही चीज़ देखो मैंने यहाँ पे लिख रखी है, आप इसको रीड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो दूसरी चीज़, यहाँ पे अगर कंसंट्रेशन हाई होगी, ठीक है ना, तो देखो यहाँ पे आयंस मौजूद है। अब देखो होता क्या है, जो H प्लस आयंस होते हैं वो हल्के होते हैं, ठीक है ना, किसके, OH माइनस आयन के कंपैरिजन में। तो क्या होगा, जो आइस जो H प्लस आयन होंगे वो एनवायरनमेंट में डिफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है ना। देखो पॉजिटिव आयन निकल रहा है H प्लस आयन, ठीक है ना, तो होगा क्या कि यहाँ पे कौन से आयन बचेंगे, नेगेटिव आयन। तो मैं यहाँ से एक चीज़ और बोल सकता हूँ कि भैया होगा क्या कि जो यहाँ पे कंसंट्रेशन बचेगी नीचे हॉटर वाले पार्ट में, वो कंसंट्रेशन किसकी बचेगी, नेगेटिव चार्ज की ज़्यादा बचेगी, और जो पॉजिटिव चार्ज था वो एयर में डिफ्यूज हो चुका है। और जो ऊपर का पार्ट होगा कूल पार्ट, उसमें जो ओवरऑल चार्ज होगा वो कितना होगा, पॉजिटिव, और नीचे जो नीचे जो चार्ज होगा वो होगा क्या, नेगेटिव, ठीक है ना। तो देखो इस चीज़ से इसने ये बताया कि जो इस चीज़ से इसने ये कंक्लूजन निकाला कि जो कूलर पार्ट है वो क्या होगा, पॉजिटिव, और जो हॉटर पार्ट है वो क्या होगा, नेगेटिव। यही तो हुआ था, यही तो हुआ था। देखो वापस से वापस से देख लो कि कूलर पार्ट, यहाँ से कंक्लूजन क्या निकला, जो कूलर पार्ट है वो होगा पॉजिटिव और जो हॉटर पार्ट होगा वो होगा नेगेटिव। अब सुनो देखो यहाँ से ही तो अपन ने यही तो चीज़ की थी। देखो ये अपनी मॉइस्चर की ड्रॉप थी, है ना, वाटर की ड्रॉपलेट थी, ठीक है, इससे हेल स्टोन के कॉन्टेक्ट में आई थी, तो जो बाहर का जो हिस्सा था वो जम जम गया था, ठीक है ना, जम गया था इसका मतलब फ्रीज हो गया था, और बाहर क्या कर गई थी, एक लेयर बन गई थी, और अंदर क्या रह गया था, वाटर रह गया था, सुपर कूल्ड वाटर, ठीक है ना। तो देखो लेकिन फिर भी आप एक चीज़ देखो, जो बाहर का हिस्सा है, ये जो शेल बना है, ये ये फ्रीज हुआ है, तो इसका टेम्परेचर बहुत ही मतलब कम होगा, या फिर मैं बोल दूँ ये ज़्यादा कूल होगा, जब किसके मुकाबले, इस अंदर के पानी के मुकाबले, ये इसके मुकाबले हॉट होगा और बाहर का जो होगा ये शेल वो होगा कूल। तो जैसे कि अपन ने पूछा अभी देखा कंक्लूजन में जो कूलर पार्ट होगा वो पॉजिटिव होगा। तो देखो इसी के ही तो टुकड़े हुए थे बाहर वाले शेल के, जो कूलर पार्ट है, ठीक है ना, इसी के तो टुकड़े हुए थे, और स्प्लिंटर बने थे, और स्प्लिंटर इतने हल्के थे, पॉजिटिव चार्ज के थे, जिसको अपनी एयर ऊपर लेके चली गई क्लाउड में। तो आपको समझ में आया होगा कि जो बाहर का जो शेल था जिससे स्प्लिंटर बने, ये पॉजिटिव चार्ज की क्यों बने, ठीक है ना। तो अब ये चीज़ तो देख ली, अब नेगेटिव चार्ज की बात देख लेता हूँ। तो ये नेगेटिव चार्ज की बात जैसे कि मैंने आपको बताई थी, रेनॉल्ड्स ने समझा, ये एक्सपेरिमेंटल डाटा पे बेस्ड है कि जब ये हेल है ना, इस वाटर ड्रॉपलेट जो बाहर जम चुकी थी उसके कॉन्टेक्ट में आया, ठीक है ना। अब देखो इस हेल के कंपैरिजन में जो वाटर ड्रॉपलेट थी वो हॉटर थी, तो ये जो हेल है इसके पास क्या क्या चार्ज आया था, नेगेटिव चार्ज, और ये नेगेटिव चार्ज कहाँ सेटल हुआ था, क्लाउड में नीचे जाके। तो ऐसे जा ऐसे करके जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ Reynold And mason theory के अकॉर्डिंग। Thank you.